महाराष्ट्र के मुंबई से इस वक्त की खबर आपको बता रहे हैं, जहां उद्धव ठाकरे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया है कि मुंबई के कुछ मतदान केंद्रों पर धीमी गति से मतदान चल रहा है और उनका कहना है कि यह सब जानबूझकर चल रहा है। इस बार उन्होंने चुनाव आयोग की कार्यप्रणाली की आलोचना की। महाराष्ट्र में आज आखिरी चरण का मतदान है। इस बार मतदाताओं में भी उत्साह है, इसलिए मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की भारी भीड़ उमड़ रही है। हालांकि मतदान प्रक्रिया धीमी गति से चल रही है। उद्धव ठाकरे ने नागरिकों से अपील की है कि वे किसी भी हालत में बिना वोट डाले मतदान केंद्र से बाहर ना जाएं। महाराष्ट्र से मंगला वाघे की रिपोर्ट। महाराष्ट्र में आज आखिरी चरण का मतदान है। इस बार मतदाताओं में भी खासा उत्साह है, इसलिए मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की भीड़ उमड़ रही है। हालांकि मतदान प्रक्रिया धीमी गति से चल रही है। उद्धव ठाकरे ने नागरिकों से अपील की है कि वे किसी भी हालत में बिना वोट डाले मतदान केंद्र से बाहर ना जाएं।
ताकि वो वोट ना करे। तो मैं सारे मतदाताओं को एक रिक्वेस्ट करता हूं, विनती करता हूं कि चाहे सुबह के 5 भी बज जाए, लेकिन आज जब तक समय दिया हुआ है उसके पहले आप मतदान केंद्र में जाइए। अगर सुबह कुछ भी असुविधा के कारण आप घर लौटे हो तो वापस जाइए, और कल सुबह 5 भी बज जाए, 6 भी बज जाए, कोई भी वहां से हिलेगा नहीं। आपको वोट करने का अधिकार है और आप वोट देने के बिना वो जो केंद्र है वो बंद नहीं हो सकता। और सारे लोगों को मैं ये कहता हूं कि जहां जहां ये असुविधा है, जहां पर ये जानबूझकर देर लगाई जा रही है, वहां का उस केंद्र का नाम और वहां अंदर जो इलेक्शन कमीशन के लोग बैठे हुए हैं उनका नाम हमें अगर बता दे तो हम अदालत में भी जाएंगे और साथ ही साथ कल प्रेस में वो लिस्ट हम जाहिर करेंगे। हाँ, दिखाई तो दे ही रही ना, खुलेआम दिखाई दे रही है कि ऐसे सिलेक्टेड बस्तियां क्यों। जैसे आपने अभी कहा कि वहां तो जोरदार वोटिंग चल रहा है, तो वोटर्स तो उतरे हुए हैं, फिर आप मैसेज क्यों भेज रहे हैं? एक बार, दो बार, तीन बार, पांच बार। पीने की पानी की सुविधा नहीं है, धूप कितनी तेज धूप है तो भी अभी तो शाम होने आ गई है, लेकिन सुबह से मैं देखते आ रहा हूं कुछ सीनियर सिटीजन है उनको भी काफी तकलीफ हुई है, तो ये अच्छी बात नहीं है और हम तो इनको छोड़ने वाले नहीं है। ऐसे अभी तो दिखाई दे रहा है और वहीं पर ज्यादा दिखाई दे रहा है।